अब अगर उसकी डिरेक्शन सही नहीं है वो हो चुका है उसमें क्या कुछ उपाई किये जा सकते हैं तब भी अगर परेशानी आ रही है बिलकुल देखिए सबसे पहले हमने साउथ हीस्ट का बताया कि अगर आपका अंडरग्राउंड साउथ हीस्ट में है अब हम बात करते कि रिसोर्स आपके अगर सही जगह में नहीं है निकि नौर्थ में नहीं है नौर्थ में नहीं है इस्ट में भी नहीं है तो क्या कर सकते ह हम सबसे पहले उसी दिशा का एक उपाई करेंगे suppose आपका water जो resource है वह south की direction में आ जाता है तो south में आपने red color करवाना है अगर वहाँ पे terra quota red करवाएंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा अपने मंदिर में आपने भगवान पंचमो की हनुमान की एक तस्वीर रखनी है इससे overall जो energies हैं वहाँ की क्योंकि अगनी ततू fire element उस जगा का disturb हो रहा है जहां पे आपने अपना water resource दे दिया south और south east एक fire element area है और यहां पे अगर आप water element दे देंगे तो both the elements will clash with each other and आपके घर में peace and prosperity नहीं आ पाएगी तो आपने उस जगा को terracotta color देना है, terracotta red color देना है वहाँ पे शाम के समय आपने एक दीपक जलाना है और carnelian stones use करने है because carnelian stones red color के होते हैं और बहुत फाइरी energy लिएवे होते हैं और water के energy को वहाँ पे suppress कर देते हैं